देखिए नंबर ऑफ स्पेक्ट्रल लाइंस, ये जो चीज़ है एक्स्ट्रा है, शॉर्ट पॉइंट्स है एंट्रेंस के लिए, ठीक है। तो अगर आप एंट्रेंस की तैयारी कर रहे हो तो ये फॉर्मूला देखो, और नहीं कर रहे हो तो कोई बात नहीं। तो ये है number of spectral line count करने के लिए। तो spectral line आपने जो भी देखी वन टू थ्री फोर जितनी भी देखी आपने spectral line, उनको काउंट करने के लिए शॉर्ट फॉर्मूला है। तो क्या होता है बच्चों, नंबर ऑफ spectral line, फिर से एक बार, number of spectral line N two minus N one plus one bracket N two minus N one divide by क्या होता है बच्चों, टू। सो क्या होगा, if electron falls from two to N one, और आपको पता है टू क्या है बच्चों, हायर ऑर्बिट है, और एन वन क्या हो जाएगा फिर, लो ऑर्बिट। तो जब electron high orbit to low orbit, uh, jump करता है तो नंबर ऑफ spectral line निकालने का यही फॉर्मूला है। ये कैसे आया इसका कोई डेरिवेशन नहीं है, तो फिलहाल आप सिर्फ फॉर्मूले ध्यान में रखेंगे और ये सिर्फ एंट्रेंस वालों के लिए ही है। ओके बच्चों, if electron fall from nth orbit to ground state, अब ग्राउंड स्टेट में सीधा जंप कर रहा है, सो nth orbit यानी क्या हमारा हाई ऑर्बिट जो कि क्या है एन, और आपका एन वन यानी ग्राउंड स्टेट है, लो ऑर्बिट है। तो ग्राउंड स्टेट के लिए क्या होता है बच्चों, एन की वैल्यू वन, ठीक है, ग्राउंड स्टेट यानी फर्स्ट ऑर्बिट, ठीक है। Okay, so number of spectral line क्या हो जाएगा, सिंपल वैल्यूज पुट कर दी गई है, यहाँ पे वैल्यू पुट कर दी गई है बच्चों, पुट करने के बाद ये आता है। तो मेरे हिसाब से ये फॉर्मूला तो इंपॉर्टेंट इसलिए है कि आपको ये ग्राउंड स्टेट हमेशा थोड़ी ना जंप ग्राउंड स्टेट तक करेगा, सेकंड ऑर्बिट तक भी कर सकता है। तो मैं यही बोलूँगा स्टैंडर्ड फॉर्मूला ध्यान में रखो, और अगर ग्राउंड स्टेट जंप कर रहा है तो direct n into n minus one divide by two, simple, ठीक है। ओके बच्चों, चलिए आगे बढ़ेंगे। So absorption spectrum is obtained only for the transition from lowest energy level to high energy level. Simple सी बात है, हाई टू लो जाएगा तो क्या होगा, एनर्जी इमिट करेगा, फोटोन एनर्जी इमिट करेगा। लेकिन ये हो गया, अब जो रेड कलर में लिखा है वो बता देता हूं मैं इसके बारे में। क्या होगा, low orbit to high orbit जाएगा तो क्या करेगा बच्चों, एब्जॉर्प्शन होगा, ठीक है, एब्जॉर्प्शन, एब्जॉर्प्शन एनर्जी का एब्जॉर्प्शन होगा, कौन सी, फोटोन एनर्जी का एब्जॉर्प्शन होगा, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ जाएंगे और देखेंगे कि रिकॉलिंग ऑफ एटम क्या होता है। तो ये डायरेक्ट याद रखेंगे आप इसको भी, क्योंकि ये सब entrance point of view important है। So recoiling of atom due to transition of electron, photon is emitted and the atom is recoiled, ठीक है। रिकॉइल मतलब, अ, जैसे कि आपने देखा होगा बंदूक का, गन का एग्जाम्पल, गन, तो वहाँ पे क्या होता है, रिकॉइल वेलोसिटी होती है। कौन सी रिकॉइल वेलोसिटी? अगर आप गोली चलाते हो गन से तो क्या होता है, हमारा जो शोल्डर होता है पीछे आता है, है ना। तो शोल्डर अगर पीछे आता है तो रिकॉइल वेलोसिटी हो गई एक प्रकार से। तो यही सब चीज़ें हमको पढ़ना है। So recoil momentum of atom is equal to क्या होगा, momentum of photon. It's the conservation of, conservation of momentum, linear momentum. तो आपको रिकॉइल वेलोसिटी आई होप कि समझ में आ गई होगी। वही एग्जाम्पल है, जैसा कि आपने कई मूवी वगैरह देखा होगा, तो वहाँ पे जब एक तोप से गोला बारूद निकलता है तो तोप थोड़ा पीछे जाती है, ठीक है, ओके। या फिर आप कीपर का एग्जाम्पल ले लो, आजकल आईपीएल चल रहा है तो आपने अगर देखा होगा तो कीपर जब बॉल पकड़ता है तो थोड़ा सा पीछे जाता है, या फिर कोई प्लेयर जो बाउंड्री पे है जब वो बॉल पकड़ता है, जब वो कैच पकड़ता है तो थोड़ा सा एक दो स्टेप क्या होता है, वो पीछे जाता है। सो पीछे जाता है मतलब क्या, recoil velocity. So recoil velocity इस तरीके से ध्यान में रखेंगे। और भी एग्जाम्पल है, आप खुद से भी सोच सकते हो। सो ये फॉर्मूला डिराइव किया गया है और ये फॉर्मूला आपको ध्यान में रखना है। और आप देख सकते हो H by lambda H R Z square bracket one upon N one square minus one upon N two square. तो कुल मिला के ये फॉर्मूला आपको ध्यान में रखना होगा। So mass is a recoil of atom. So mass of recoil atom भी ध्यान में रखेंगे। तो ये न्यूमेरिकल डिटेल में एक्स-, अ, एक्सप्लेन किया जाएगा आपको। अ, वो भी आपको किसमें एक्सप्लेन किया जाएगा, सिर्फ एमसीक्यूज में, ठीक है। तो एमसीक्यूज में आपको ये चीज़ डिटेल में समझ में आ जाएगी, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ेंगे और देखेंगे हाइड्रोजन स्पेक्ट्रल और उसकी सीरीज। तो बच्चों हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम और उसकी सीरीज काफ़ी डिटेल में दी गई है आपको, लेकिन काम की जो चीज़ है मैं वो बताऊंगा आपको। ये थ्योरेटिकल पार्ट आप टेक्स्ट बुक से भी रेफर कर सकते हैं। एक बार मैं रीड कर देता हूँ। When hydrogen atom is excited it returns to its normal unexcited और ground state state by emitting the energy, ठीक है। तो जब भी कभी कोई हाइड्रोजन एटम एक्साइट रहता है तो क्या करता है, सिंपल सी बात है, low orbit to high orbit jump करता है और फोटोन एनर्जी एब्जॉर्ब करता है, इट एब्जॉर्ब अर्लियर, ठीक है बच्चों। सो ये चीज़ थोड़ी सी छोटी सी थी बट ध्यान में रखने के लिए काफ़ी है। Okay, this energy given out by the atom in the form of radiation of different wavelength as the electron jump down from a higher to lower orbit. So transition from different orbit cause the different wavelength. यानी अगर आपका electron, uh, higher orbit to lower orbit jump कर रहा है तो क्या करेगा वो, फोटोन एनर्जी क्या करेगा, इमिट करेगा। बट इमिट करेगा तो डिफरेंट वेवलेंथ की इमिट करेगा, ठीक है। अलग-अलग कलर होंगे, अलग-अलग फ्रीक्वेंसी होगी। सिंपल सी बात आपको समझ में आ गई होगी। Okay, so this constitute spectral lines which are characteristics of the atom emitting them. Okay, So when observe through a spectroscope, these radiation are imaged as sharp and straight vertical lines in a single color. So आप देख सकते हैं फिलहाल आपको क्या दिख रहा है यहाँ पे, फोटोन ऑफ वेवलेंथ लैम्डा जो कि अलग-अलग spectrum में दी गई है। सो फिलहाल हम देखेंगे उसका टेबल और पहले देख लेंगे उसका फॉर्मूला जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। ये बच्चों क्या है, ये क्या है, ये दोनों के दोनों वेव नंबर है, ठीक है। और कैपिटल आर आपको याद रखना है, रेडबर्ग कांस्टेंट State Board के लिए याद रखना है, एंट्रेंस में तो ये काम नहीं आएगा इतना। 1.097 इसकी value ten to power seven one by metre या तो मीटर इनवर्स। ये नंबर है, जेड भी नंबर है, तो आर का यूनिट क्या होगा, वेव नंबर का जो यूनिट होगा वही होगा, ठीक है। हाँ, ये है वेरी मोस्ट आईएमपी, बहुत इंपॉर्टेंट है न्यूमेरिकल के लिए। स्टेट में भी आएगा आपको, Maharashtra State Board में तो पूछा ही जाता है, साथ ही साथ एंट्रेंस में बहुत काम का है बच्चों। तो मैं यही कहूँगा कि आप इस चीज़ को प्लीज़ स्किप मत कीजिए, मैं आपको इसके बारे में बहुत डिटेल में बताने जा रहा हूँ। तो चलिए स्टार्ट करिए, आप स्क्रीन पे देखिए, डिटेल में बताता हूँ मैं आपको। ओके चलिए, तो ये आज का लास्ट टॉपिक है। आई होप कि आप अच्छे से कंसंट्रेशन से इसको देख रहे होंगे। तो, आ, पहला तो इसके सीरीज याद करना पड़ेगा आपको बच्चों, तो बता देता हूँ। Lyman Balmer Paschen, come on, Lyman Balmer Paschen, तीन तो याद कर सकते हो आप, क्या बोल सकते हो, Lyman Balmer Paschen bracket P Pfund, ठीक है। फिर से एक बार, Lyman Balmer Paschen bracket P Pfund, bracket P Pfund, ठीक है। तो फटाफट तीन बोलेंगे, Lyman Balmer Paschen, Lyman Balmer Paschen, Lyman Balmer Paschen bracket P Pfund, bracket P Pfund. Okay, so इसको याद करने का और एक तरीका है, लाल, ठीक है, पहला वाला ये नंबर वन, नंबर टू बाल, और नंबर थ्री, तीन काम के वैसे तो पाल, ठीक है। सो मैं इसको इरेज कर दूँ, ओके, ये तो पूरा इरेज हो गया। एक सेकेंड, मैं कोशिश करता हूँ फिर से। चलिए ठीक है, याद कर लीजिए आप, कोई बात नहीं। So Lyman Balmer Paschen, come on, Lyman Balmer Paschen, Lyman Balmer Paschen bracket P Pfund, come on, Lyman Balmer Paschen bracket P Pfund. Trick से बेटर क्या है, पाँच तो है, याद कर लो फटाफट इसको, ठीक है। ओके, सो अब मैं बताता हूँ आपको अब वेवलेंथ के बारे में, ठीक है। Lyman Series में कौन सी वेवलेंथ होती है। सो आपने लेमन समझा, लेमन देखो मैं पहले की बात करूँ, लेमन, लेमन का कलर क्या होता है बच्चों, येलो होता है। और सन का कलर भी क्या होता है, येलो। सन से कौन सी रेडिएशन आती है, अल्ट्रावायलेट, ठीक है, ऐसे ध्यान में रखेंगे।
लेमन येलो होता है। येलो कौन होता है? सन। सन येलो कलर दिखता है ना सन आपको मॉर्निंग में, अगर आप देखो मॉर्निंग मतलब एकदम मॉर्निंग नहीं, आफ्टरनून की बात कर रहा हूँ। सो अगर आप लेमन को बोलो तो क्या बोलोगे? लेमन का कलर अल्ट्रावायलेट येलो। डन। बाल्मर, तो आपको नंबर टू बताता हूँ मैं, ठीक है, ये हो गया नंबर टू बाल्मर। तो आपने कभी सुना है विजिबल, विबग्योर, है ना? विजिबल है ना जो हमारी आंखों से दिखती है, विजिबल। तो अभी मैं लिखने जा रहा हूं विजिबल, समझ गए? विजिबल, विजिबल, डन। चलिए इंपॉर्टेंट है न्यूमेरिकल के लिए इसलिए बता रहा हूं। अब देखिए मुझे पूरे याद है, रामी, रामी या तो रेडमी बोलो, ये पहला रेडियो वेव है, दूसरा माइक्रोवेव है, ठीक है। पहला रेडियो वेव, दूसरा माइक्रोवेव, मुझे याद है ट्रिक से, मैं ट्रिक से लिख रहा हूं। रामी इन विजिबल U V X Y Z, ये वाई है बच्चों मेरा, आपको पता है ये वाई लिखा है मैंने, ये गैमा रेज है, ठीक है। सो रेडियो वेव मैं लिख दूं इसको, ये है रेडियो वेव, रेडियो वेव, ये है माइक्रोवेव, ये है इंफ्रारेड, ये तो लिख ही दिया मैंने। विजिबल क्या होता है? विजिबल विबग्योर, विबग्योर जो आंखों से दिखता है हमें कलर। ये क्या है? अल्ट्रावायलेट, अल्ट्रावायलेट। ये क्या है बच्चों? एक्सरे। और ये क्या है? गैमा रे, गैमा रे। और ये है कॉस्मिक रे। एक और चीज आपको पता होनी चाहिए, रेडियो वेव की वेवलेंथ बहुत ज़्यादा होती है बच्चों, तो कॉस्मिक रे की वेवलेंथ बहुत कम होती है, ठीक है, ओके। और गैमा बता देता हूँ, गैमा की भी वेवलेंथ बहुत कम होती है बच्चों, ठीक है, गैमा की वेवलेंथ बहुत कम होती है। तो एक और चीज़ बताता हूँ, ध्यान दीजिएगा, जब भी कभी कोई एक स्टार डिस्ट्रॉय होता है तो उससे गैमा रेज निकलती है, और गैमा रेज बहुत डेंजर होती है बच्चों। गैमा रेज अगर एक दीवार की, अगर एक दीवार लोहे से बनी हुई है, मान लो कि कोई दीवार है और लोहे से बनी हुई है, तो उसको भी आर पार कर सकती है, उसको चीर सकती है दो टुकड़ों में, इतनी पावर होती है, इतनी एनर्जी होती है गैमा रे की। बोले तो एनर्जी ज़्यादा होती है गैमा रे की। क्या बोला मैंने? एनर्जी ज़्यादा होती है गैमा रे की, क्योंकि बच्चों फ्रीक्वेंसी भी ज़्यादा है गैमा रे की। समझ गए आप? चलिए मैं कुछ और बता दूं आपको। लैम्डा आपका मैक्सिमम है तो बच्चों फ्रीक्वेंसी आपकी मिनिमम है, तो एनर्जी भी बच्चों क्या होगी? मिनिमम होगी, क्योंकि हमें पता है एनर्जी इक्वल टू क्या होता है, एच न्यू। चलो न्यू के टर्म में हो गया, हमको पता है न्यू मतलब वेलोसिटी अपॉन वेवलेंथ। तो इससे क्या पता चला बच्चों आपको? इससे ये पता चला कि energy is directly proportional to frequency, inversely proportional to wavelength. Okay बच्चों, गॉट इट। चलिए, सो लैम्डा मिनिमम है, देख सकते हैं आप, लैम्डा मिनिमम है तो फ्रीक्वेंसी मैक्सिमम होगी, कॉस्मिक रे की फ्रीक्वेंसी ज़्यादा है और एनर्जी भी क्या होगी बच्चों, उसकी ज़्यादा होगी। अब कॉस्मिक रे की वेवलेंथ कम है तो अर्थ तक नहीं पहुंच पाती है, ठीक है, वेवलेंथ कम है उसकी। और उसी तरीके से जब एक स्टार डिस्ट्रॉय होता है तो उसकी जो गैमा रेज होती है उसकी वेवलेंथ बच्चों कम होती है, तो वो भी अर्थ तक नहीं पहुंच पाता, नहीं तो अर्थ के भी दो टुकड़े कर सकता है गैमा रेज, इतनी पावर होती है अर्थ, हाँ, गैमा रेज में बच्चों, ठीक है। सो आप देख सकते हैं, क्या देख सकते हैं ये कि जैसे जैसे हम रेडियो वेव की तरफ जा रहे हैं सो वेवलेंथ क्या हो रही है बच्चों, इंक्रीज हो रही है, डन। लेकिन फ्रीक्वेंसी क्या हो रही है बच्चों, डिक्रीज हो रही है। सो एनर्जी भी क्या हो रही है बच्चों, एनर्जी भी क्या हो रही है बच्चों, डिक्रीज हो रही है। तो मुझे बताना सिर्फ आपको यही था, ये बताना था, ये तीन बताना था, अल्ट्रावायलेट, लेमन, ठीक है, विजिबल, इंफ्रा। तो लेमन की वेवलेंथ मिनिमम है, इंफ्रा की वेवलेंथ ज़्यादा है। और विबग्योर जो होता है ना उसकी वेवलेंथ होती है 400 नैनोमीटर से लेकर 700 नैनोमीटर। ये आपने टेंथ स्टैंडर्ड में पढ़ा है, नहीं पढ़ा है तो कोई बात नहीं, बारहवीं में आ गए हो एक बार और पढ़ लो। 400 नैनोमीटर से 700 नैनोमीटर होती है, या फिर आप एमस्ट्रॉन्ग में याद रखोगे तो 4000 एमस्ट्रॉन्ग से लेकर 7000 एमस्ट्रॉन्ग होती है। देखिए जगह नहीं है स्क्रीन पे तो मैं मिटा रहा हूँ इसको। और ट्रिक बता दूं मैं आपको, रेडमी बोलो, ये बोलो रेडमी, देखिए radio me, Redmi, R A D red me invisible X U V X Y Z. तो मेरा ट्रिक ये है, Rami invisible U V X Y Z Y Z. Okay, चलिए मुझे बताना जो था वो रह गया। बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ बताया मैंने आपको पिछले इसमें, अब फिर से देखो जो बेसिक है वो बता दिया मैंने, अब जो काम का बताता हूँ। Lyman Balmer Paschen Brackett Pfund, P fund, ठीक है। तो बच्चों यहाँ पे हमको छोटी सी बात ध्यान में रखनी है, वो ये कि यहाँ पे ये, आ, आपका देखो, सबसे पहले आपको याद करना ये फॉर्मूला, अगर आपको फॉर्मूला याद नहीं तो मैं जो बता रहा हूँ कोई काम का नहीं है, तो देख लीजिए। Wave number equal to reciprocal of wavelength, ठीक है, equal to R Z square one upon N one square one upon N two square, ठीक है बच्चों। सो यहाँ पे ये जो होता है ये एन वन होता है, ये जो होता है यहाँ पे ये एन वन होता है, ये जो होता है यहाँ पे ये एन वन होता है, ये जो होता है यहाँ पे ये एन वन होता है, ये जो होता है यहाँ पे ये एन वन होता है। आई होप कि आप इस चीज़ को क्लियर कर चुके हो, ठीक है। चलिए देखिए ये number one, number two, number three, number four, number five. देखिए लेमन है तो वन, बाल्मर है तो टू, पाशन है तो थ्री, बाल्मर, सॉरी ब्रैकेट है तो फोर, फंड है तो पाँच, ठीक है बच्चों।
पहला पॉल पास करने का और ब्रैकेट में पी फंड लेना। चलो ठीक है, लाल बाल पाल याद रखो या फिर ऐसे याद रखो, Lyman Balmer Paschen bracket Pfund. चलिए अब देखिए इंपॉर्टेंट चीज बता रहा हूँ, एकदम न्यूमेरिकल के लिए आईएमपी, छोटी छोटी बातें कवर करेंगे, न्यूमेरिकल में हंड्रेड परसेंट आता है, ध्यान दीजिए। एन टू निकालना है बच्चों हमको, क्या निकालना है, एन टू निकालना है, एन टू, ठीक है। मैं एन टू निकाल के दिखाता हूँ आपको कैसे निकलता है। तो देखिए बाय डिफॉल्ट हम क्या लेते हैं बच्चों, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, Hydrogen spectrum का H alpha, H beta, H gamma, H del, ये चार spectrum लिए जाते हैं। तो मैं आपको लेमन का बता देता हूँ, लेमन का ही पूरा एक्सप्लेन करता हूँ, बाकी के एक्सप्लेनेशन नहीं, क्योंकि आप समझ जाओगे कैसे आता है। लेमन का मैं आपको एन टू निकाल के दे रहा हूँ एच अल्फा के लिए, और बाय डिफॉल्ट यही आएगा, फर्स्ट मेंबर है, फर्स्ट सीरीज है ये, ठीक है, फर्स्ट मेंबर या तो फर्स्ट, फर्स्ट सीरीज या तो फर्स्ट मेंबर बोलो इसको, ठीक है। तो वो तो अभी काम का नहीं है, बट देखिए, चलिए देखिए, H alpha, sorry alpha symbol गलत हो गया, अल्फा का अल्फा, ठीक है, अल्फा। एन टू क्या होगा बच्चों, लेमन का तो हमको पता है एन वन क्या होता है वन, तो ये तो ध्यान में ही रखना है। क्या करना है हमको, एन वन प्लस, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, एच अल्फा है तो प्लस वन करेंगे, पहले मैं तो पूरी लिखा, लेमन है तो वन डालेंगे, ठीक है, ये तो एन टू चल रहा है मेरा, एन टू चल रहा है, एन वन। देखिए अब जो मैं आई पे बता रहा हूँ वो, ये क्या होगा, ये प्लस वन करवाएगा, ये प्लस टू करवाएगा, ये प्लस थ्री करवाएगा, ये प्लस फोर कराएगा। तो देखिए एन वन में क्या होगा, प्लस टू करेंगे, एन वन में क्या करेंगे थ्री, और यहाँ पे क्या करेंगे फोर, डन। तो चलिए एन वन की वैल्यू क्या आ जाएगी, यहाँ पे तो वन है, so one plus one two, N one देख लीजिए आप, एन वन वन है, तो क्या आ जाएगा यहाँ पे बच्चों, कहाँ से चालू होगा, थ्री आ जाएगा, फोर आ जाएगा, फाइव आ जाएगा। आई होप कि आप समझ गए। So N two for H alpha, next H beta, H gamma, H gamma, H del, ठीक है। गैमा का सिंबल बराबर कर लीजिए, गैमा ऐसा होता है, ओके। तो एन टू कितना आएगा बच्चों, एन टू टू आएगा, फिर थ्री आ जाएगा, इसके लिए फोर आ जाएगा, इसके लिए फाइव आ जाएगा। आई होप कि आप समझ गए। अब बालमर की बात करते हैं, जगह कम होने की वजह से मैं बालमर बता देता हूँ अब तो आप, आपको वीडियो ज़्यादा बड़ा नहीं करना है हमें, ठीक है, ओके। तो बालमर का आप आई होप कि खुद से निकालेंगे, बट मैं फास्ट में बता देता हूँ आपको। एक H, H alpha, beta, gamma, del. Done बच्चों? ओके, तो इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि अल्फा के लिए प्लस वन, बीटा के लिए प्लस टू, गैमा के लिए प्लस थ्री और इसके लिए प्लस फोर। तो चलिए देखते हैं हमें क्या निकालना है बच्चों। एन टू निकालना था, उस चीज़ पे थोड़ा सा ध्यान दीजिए कि एन टू हमें कैसे निकालना है, हमें क्या करना है एन टू के लिए। बाल्मर के लिए जो होता है वो पता है हमको, बाल्मर के लिए क्या होता है, टू होता है। तो two plus one, two plus two, Balmer के लिए टू रहता है ना, बाल्मर के लिए टू रहता ही है, ठीक है। जैसे यहाँ पे क्या था बच्चों, वन था ना लेमन के लिए, तो वैसे ही बाल्मर के लिए क्या रहेगा, सब टू रहेगा, तो हमने टू पुट कर दिया है। अब अल्फा है तो प्लस वन, बीटा है तो प्लस टू और गैमा है तो प्लस थ्री, ठीक है, ठीक है बच्चों, और डेल है तो प्लस फोर। आई होप कि आप समझ गए। तो अगर आप समझ गए तो देखो फटाफट इसको टू से चालू हुआ तो थ्री आएगा, फोर आएगा, फाइव आएगा, सिक्स आएगा। थ्री से चालू हुआ तो फोर आएगा, फाइव आएगा, सिक्स आएगा, सेवन आएगा। चार से चालू हुआ तो अगला क्या आएगा बच्चों, पाँच आएगा, छः आएगा, सात आएगा, आठ आएगा। पाँच से चालू हुआ तो अगला क्या आएगा, छः, सात, आठ, नौ, देख सकते हैं। तो चलिए तुरंत आप अपनी स्क्रीन पे देखिए, समझ गए आप ये किसके लिए हुआ, एच अल्फा, ये एच बीटा, ये एच गैमा। डन, समझ गए आप इसको? डन, मैंने डिटेल में बता दिया आपको कैसे आता है, तो आप इस चीज़ को इस तरीके से ध्यान में रखिएगा। तो एच अल्फा के लिए हमने क्या किया बच्चों, प्लस वन, प्लस वन, तो देख सकते हैं आप टू आ गया, और यहाँ पे क्या किया, plus two, one plus two three हो गया, और ये क्या किया हमने प्लस थ्री, तो वन प्लस थ्री फोर, इस तरीके से आता है बच्चों। और ये इन्फिनिटी का भी मैं बताता हूँ थोड़ी देर में अभी आपको। और ये कैसे आता है, ये जो भी आता है मैक्सिमम मिनिमम, ये देखेंगे हम न्यूमेरिकल में, यहाँ नहीं, यहाँ हर चीज़ एक्सप्लेन करना पॉसिबल नहीं है, ये शॉर्ट है, इसको याद नहीं रखना, मैंने आपको बस दिया है एक रिजल्ट के तौर पे। और lambda max upon lambda mean भी आपको नहीं, कहाँ देखेंगे ये भी मैं आपको दिखाऊंगा न्यूमेरिकल में। ये सब चीज़ें मैं न्यूमेरिकल में दिखाऊंगा तो ज़्यादा मजा आएगा आपको। कुछ पॉसिबल है न्यूमेरिकल हम ले और कुछ ना ले, जरूरी नहीं है कि हर न्यूमेरिकल कवर किया जाए, ठीक है। तो अल्ट्रावायलेट समझ गए आप, विजिबल होता है, इंफ्रारेड होता है, इंफ्रारेड रीजन, इंफ्रारेड रीजन समझ गए। ओके बच्चों, चलिए देखिए लास्ट आज का। तो ये देखिए फर्स्ट लाइन जो होती है मैक्सिमम होती है बच्चों, first line series is called as a first member, जो कि क्या होता है, एच अल्फा, फर्स्ट मेंबर, ठीक है। Second member H beta, third member H gamma, done. Fourth आपको पता चल गया। सो फर्स्ट लाइन ये फर्स्ट मेंबर है, for this line lambda is maximum. और ये लास्ट लाइन देख लो बच्चों, लास्ट लाइन का दो एक नाम होता है सीरीज लिमिट, ठीक है। तो लास्ट लाइन का एन टू क्या होता है, इन्फिनिटी होता है, और इसके लैम्डा क्या होता है, मिनिमम। आप देख सकते हैं यहाँ पे अगर मैंने ऐसा एन टू पुट किया, आपको पता है ये फॉर्मूला स्क्वायर होता है वैसे तो, एन टू का स्क्वायर मतलब इन्फिनिटी का स्क्वायर, और आपको पता है इन्फिनिटी का स्क्वायर मतलब इन्फिनिटी, और समथिंग बाय इन्फिनिटी क्या होगा, जीरो। सो लैम्डा मिनिमम क्या होता है, जीरो। डन। लैम्डा मैक्सिमम तो यहाँ पे लिखे गए हैं।
ठीक है। सो लास्ट लाइन जैसे कि इन्फिनिटी है तो इसके लिए लैम्डा मिनिमम क्या होगा, जीरो। इसके लिए लैम्डा मिनिमम क्या होगा, जीरो। ये लास्ट लाइन है, तो वो हमने मिनिमम का एक टेबल अलग से नहीं बनाया इन्फिनिटी के लिए, आप समझ सकते हैं, इतना जरूरी नहीं डिटेल में। तो फिलहाल आप ध्यान में रखिएगा, फर्स्ट लाइन में आपको न्यूमेरिकल में निकाल के दूंगा कैसे निकालते हैं, आपको पता चल ही जाएगा। और उसके बाद लास्ट लाइन भी मैं आपको बताऊंगा कैसे निकालते हैं, सीरीज लिमिट यानी क्या होता है, लैम्डा मिनिमम सब हम देखेंगे इन न्यूमेरिकल बच्चों। तो फिलहाल आज के लिए इतना, बाकी करेंगे नेक्स्ट टाइम। Thank you.